उसी तरह से गोगोई साब को उनोंने रफाइल का फैसला दिया, अयोधिया का फैसला दिया सरकार के हक में और उनको रेटायरमेंट के बाद राजसभा का मेंबर बना दिया गया हाई कोट भी एक है चुका कि गुजरात पुलीस ने बिल्कुल बोगस इंवेस्टिगेशन किया था, गलत लोगों को पकड़ लिया था, फिर भी उसको डिसमिस करके हमारे उपर 50,000 का फाइन लगा दिया था उस केस हैं, वहां के आदिवासियों को मारती पीटती हैं, बलाखकार करती हैं, जान से मार देती हैं, जूटे केस बनाकर लोगों को बंद करिया जाता है, सोनी जी को भी बंद किया गया था, उसके बाद इनको सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली थी, फुस समय अब यह सब क्यों हो रहा है, एक केस मैं कर रहा हूँ सुप्रीम कोर्ट में, अभी चल रहा है, अडानी की कुछ चतिस गड़ में कोईला की खदानों के बारे में, तो ये खदान बिना किसी बिडिंग के, राजस्थान की जो माइनिंग कंपनी है, उसको दी गए थी, राजस्थान सरकार की, उस कंपनी ने सब कॉंट्रैक्ट अडानी की कंपनीों को दे दिया, सरकार ने उसमें, चाहे वाइल लाइफ इंस्टिट्यूट ने बोला कि भई यहां, पहले तो मिनिस्ट्री अफ एन्वारिन्मेंट ने ही उसको नो गो एरिया डिक्लियर कर दिया था कि यहां कोई माइन माइनिंग नहीं करी जा सकती है, उसके बाद वाइल लाइफ इंस्टिट्यूट ने भी बोला कि यहां कोई माइनिंग नहीं हो सकती, तीन लाग पेड काटे जाएंगे, बहुत डेंस जंगल है यहां पर, लेकिन फिर भी भारत सरकार ने और च्छतिसगड सरकार ने मिलकर वहां पर अडानी को माइनिंग करने की परमिशन दे दी, तो पहली बात तो खेर यह अडानी को सब कॉंट्राक्ट करी ही नहीं जा सकती थी, लेकिन राजिस्तान सरकार की ओफिशल माइनिंग कंपनी ने अडानी को सब कॉंट्राक्ट दे दिया इसका, क्योंगी सुप्रीम कोट ने साफ साफ बोला था कि भाई ये कोईले की खदानों का auction होना होगा और बगैर auction के सिर्फ सरकारी company को दिया जा सकता है सरकारी company को निजी company को sub contract नहीं दे सकती लेकिन राजस्थान सरकार ने दिया और 36 गर सरकार ये दोनों अडानी जैसी company के लिए सब लोग सारी पार्टियां सारे राज उनको welcome करने के लिए तयार हैं और उस चक्कर में उनको हर तरह की सुविदा देने के लिए तयार हैं सिर्फ सुविदा ही नहीं उनके कहने पर अभी तो वहाँ पर इसलिए माइनिंग नहीं हो पा रही क्योंकि वहाँ के लोकल लोगों ने इसको बहुत oppose किया हुआ है बहुत local opposition है जबर्दस लेकिन इस opposition को खतम करने के लिए आदिवासियों को वहाँ से हटाने के लिए फिर ये सब किया जाता है जिसकी वज़े से प्रमार थे यह दिखाने के लिए कि यह जो यह लोग कह रहे हैं कि हमने नकसलों के साथ मुंड़ बेड में मार दिया नकसलियों को लेकिन यह वहाँ के आदिवासि थे बिल्कुल innocent आदिवासि थे जिनको मारा गया इसके बगत प्रमार थे और ये case तो बिल्कुल एक्तम जिसको कहते हैं कि crying for an independent investigation फिर भी Supreme Court ने ये बोल दिया कि ने ने वहाँ की police जाच कर चुकी है और भे police के खिलाफ तो आरोप लगाया जा रहा है कि उन्होंने इनको मारा और वोही लोग जाच कर चुके हैं और इसलिए अब इसमें कोई और जाच होने की जर्वत नहीं है और इसलिए आपने जूटा case किया है क्योंकि police जाच करके ये कह चुकी है कि भाई नहीं सब कुई ठीक है जो हम कह रहे हैं वो सही है मतलब ऐसा बेहुदा judgment सुप्रीम कोर्ट से आना और उसके उपर ऐसा fine लगा देना कि 5 लाख रुपे कि इनके खिलाफ case भी चला दो जूटा case दायर करने का इनके खिलाफ 5 लाख का fine भी लगा दो हम लोगों ने actually जब मेरे खिलाफ contempt में judgment दिया कि तुमको convict किया जाता है तुमने बढ़ा serious contempt commit किया यह दूसरी बात है कि उसमें एक रुपे का जुर्माना लगाया और नहीं तो तीन महीने की जेल वगेरा लेकिन conviction तो कर दिया contempt के लिए तो हम लोगों ने case file किया कि अगर जब Supreme Court कोई original contempt में आपको दोशी ठहराता है कोई criminal charge में यह criminal charge है तो उसमें कम से कम एक appeal होनी चाहिए यह Supreme Court बार-बार कह चुका है कि कि किसी भी जने के खिलाफ अगर कोई conviction होता है तो कम से कम एक appeal होनी चाहिए तो हम लोगों ने एक petition file करी कि इसमें एक appeal तो कम से कम होनी चाहिए तो Supreme Court में ही कोई larger bench के सामने जाए नहीं तो कोई दूसरी bench के सामने जाए एक appeal तो हो तो उस पर अभी notice issue किया हुआ है इसी तरह से अब यह जो fine लगाने का सिलसला चल गया है हम लोगों के उपर हम लोगों ने petition file करी कि वह वो पुराने chief justice थे लिपक मिशरा उनका CBI investigation कर रही थी क्योंकि एक medical college scam में उनका involvement था तो हमने petition file करी कि CBI तो सरकारी agency है chief justice का investigation सरकारी agency करे यह पाट ठीक नहीं है supreme court पहले भी कह चुका है इसलिए कोई swatantra SIT का गठन होना चाहिए जो इसका investigation करे वो petition supreme court ने और यह अरुन मिशरा साहब जो आज human rights commission के chairman बन गया है उन्होंने और इसमें यह भी थे खन्विलकर साहब जिन्होंने यह judgment दिया है इन दोनोंने dismiss कर दी और 25 लाग का fine हमारे campaign for judicial accountability के उपर लगा दिया अब 25 लाग की जगे 25 करोड भी लगा सकते थे सवाल यह है कि इन लोगों की जो यह बेलगाम power है arbitrary power कि कुछ भी कर दो कुछ भी कह दो कोई हमारी तो जबाब दे ही है नहीं कोई हमारे खिलाफ कोई appeal है नहीं तो इसलिए कुछ भी कर दो और यही किया गया इस case में भी ऐसा बेहुदा judgment कि आप खहर रहे हैं कि पुलीस जिसके खिलाफ आरोप है कि उन्होंने फर्जी भुटभेड में लोगों को मार दिया अदिवासियों को कि उन्होंने इजाच कर ली और उन्होंने बोल दिया सब ठीक है तो इसलिए सब ठीक है और आपने जूटा case बनाया है और आपके उपर पांच लाख रुपए का fine लगा दिया जाता है तो ये एक बहुत ही मतलब अजीब ट्रेंड बन गया है और बहुत सारे जजों को ये लगने लगा है खास कर वो जज जो retirement के पास आते जाते हैं और जिनको कोई post retirement job की जरुवत होती है जैसे अरुन मिश्रा साहब इन्होंने हरिन पांडिया का judgment दिया हमारे उपर पचास हजार का fine लगा दिया हम लोग गये थे कि इसमें independent investigation होना चाहिए हाई court भी ये कह चुका कि बहुत गुजरात police ने बिलकुल bogus investigation किया था गलत लोगों को पकड़ लिया था फिर भी उसको dismiss करके हमारे उपर पचास हजार का fine लगा दिया था उस case उसके बाद उन्होंने कई एहम फैसले बिला, सहारा वगेरा सब दिया और retirement के बाद human rights commission का उनको chairman बना दिया गया पहले तो 6 महीने तक उनको अपना official घर return करने दिया गया, rules को सब दरकिनार करके एक महीने के अंदर खाली करना होता है पंगला, उनको 6 महीने तक रखने दिया गया, उसके बाद उनको national human rights का chairman बना दिया गया, human rights commission का, उसी तरह से गोगोई साहब को उन्होंन रफाइल का फैसला दिया, अयोधिया का फैसला दिया, सरकार के हक में और उनको retirement के बाद राजसभा का member बना दिया गया, अब खनविलकर सहाब 30 तारिक को retire हो रहे हैं, आप देखिये कि इनको क्या मिलता है retirement के बाद, तो ये एक तरीका बड़ा प्रचलित हो गया है कि जज क्यों को retirement के बाद का कोई नौकरी का लुभान देकर और उनसे जो चाहो फैसले करवालो, ये बात अरुण जेटली ने एक बार पारलमेंट में बोली थी, कि the lure of post-retirement jobs influences pre-retirement judgment of judges and this is a serious threat to the independence of the judiciary, और हम देख रहे हैं कि आज ये सब हो रहा है, मैं तो थोड़ा सा बस हटके नियाएपालिका की बात करना चाहता था, कि देखिए आज देश में हम देख रहे हैं कि हर तरह से लोगतंत्र का, मौलिक अधिकारों का पतन हो गया है, और देश एक बिलकुल फासिवादी track पर निकल गया है, ऐसी situation में नियाएपालिका की खा हाइर जुडिशरी है, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट उनको दायत्व दिया गया है, कि लोगों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करना, लोगतंत्र की रक्षा करना, समविधान की रक्षा करना, और कारिपालिका और विधायका को अपने दायरे में रखना, ये सब बहुत बड़ा दायत्व सुप्रीम कोर्ट और हाई को दिया गया है, लेकिन आज हम ये देख रहे हैं, कि हर तरह से हमारे लोगतंत्र का हनन्न हो रहा है, मौलिक अधिकारों का हनन्न हो रहा है, समविधान की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, लेकिन जादा तर हम देख रहे ह और मौलिक अधिकारों की और लोगतंत्र की रक्षा नहीं कर रही है, एकाद अपवाद ऐसे आते हैं, एकाद केसिज ऐसे आते हैं, जैसे मौहमद जुबेर के केस में अच्छा फैसला आ गया, एकाद और केसिज में अच्छा फैसला आ गया, लेकिन बाएं लार्ज हम ये देख रहे हैं कि आज न्याय पालिका की इस्वतंतरता बिलकुल चर्मरा गई है और ऐसा दिखाई देता है कि न्याय पालिका ने उच और उच्चतम न्याय पालिका ने अपने घुटने सरकार के सामने टेक दिये हैं. तो ऐसे situation में हमारा सब का दायत वो बनता है कि जब जब हम ये देखें कि न्यायप वाले का अपना काम नहीं कर रही अपनी duty नहीं निभा रही और हमारे अधिकारों की रक्षा नहीं कर रही वहाँ पर हमको बिलकुल खुल कर उसके खिलाफ हमको प्रोटेस्ट करना चाहिए उनको क्रिटिसाइज करना चाहिए बिलकुल खुल के और जोर के करना चाहिए और जहाँ जहाँ वो कुछ अच्छा काम करते हैं वहाँ पर हमको उनका प्रेज करना चाहिए क्योंकि हमने यह देखा है कि public opinion का बहुत बड़ा impact होता है न्यायपालिका की functioning के उपर भी तो इसलिए बाकी तो सब बातें और लोग करेंगे लिकिन मैं बस न्यायपालिका के बारे में ही थोड़ा बहुत कहना चाहता था बहुत बहुत धनिवाद निसनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निसनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए rate click के subscribe बटन को दवाएं फिर bell icon की घंटी दवाएं निसनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करे like करे comment जरूर करे